नमस्कार दर्शको आपको इससे पहले भी हमें एक खबर दिखाए हैं रोड के बारे में जी हाँ ये वही नियाई पंचायत कारी कोट अंतरगत ग्राम पंचायत बात पुर बनकटी चफरिया सुजौली और कैलास पूरी गिर्जा बैराज के रास्ते को जोड़ेने वाली एक जरूरी सड़क है जिसकी हालत की बात की जाए तो आप अपनी आँखों से देख सकते हैं कि यहाँ सड़क तो नजर नहीं आ रही ऐसा लग रहा जैसे इधर उधर पत्थर बिखेर दिये गए हों और इटे इधर उधर बिखेर दी गई हों काफी आबादी वाला छेतर है और एक जरूरी नजर में रखने वाली बात अगर कोई है तो यही है कि आने जाने वाले यातायाद के साधनों को तो दिक्कत होती ही है साथ में छेत्रिये लोग को काफी ja परिसानियों का सामना करना पड़ता है बरसात के सीजन मे तो ये भर सजाता है किस तरीके से हमारे जो सडक निर्माता इंजीनियर महोदे हैं ठेकेदार महोदे हैं और जो उनसे भी उपर बैठे हैं PWD के बड़े अधिकारी कर्मचारी है हमारा उनसे सीधा सवाल है आखिर ये रोड जो महज दो से तीन साल के अंदर ही धस्त हो जाती है पूर्ण रूप से खत्म हो जाती है ऐसी रोडों के लिए वहा किस तरीके से ठेकेदार को पेमेंट कर देते हैं कहीं न कहीं उनका भी परसेंटेज तैं हैं तभी ये रोड इस तरीके से है इससे पहले भी खबर दिखाए थे आज भी हम दिखा दे रहे हैं इससे पहले नेताओं की रैली हुई आने जाने वाले सैकडो लोग रहे इस रास्ते पर बीवी आईपी की गाडियां भी यहां से गुजरी लेकिन गड़ों की बात करें तो हम चलते जा रहे हैं आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से रोड है और यह यहां पर देख लीजे छोटी गाड़ीयों के लिए जैसे वैगनार हो गई या सुइप्ट हो गई इस तरीके से जो छोटी गाड़ीया है जनका बंफर छोटा है उन गाड़ियों की क्या दसा होगी, ये सामने दादा है, दादा से पूछेंगे, और ये भाईया देखिए, देखिए, इस रास्ते पे आए, अच्छे खासे, वाइट कपड़ों में जा रहे हैं, और जाते-जाते ये धुरिया जाएंगे, भाईया कहां के रहने वाले हैं, स तो इससे पहले भी तो बनी थी इसका यह जो सामने गढ़्धा है इसके बारे मापका कहेंगे इसके बारे में और वड़ा दलवा दियाती हैं वह निटा के रहें यानि इसका पूर्ण रूप से सही नहीं करवाते हैं और यह देखिए भाइया जी हमारे चस्मा लगा के आ रह से और खुदा नखासता अगर यहां सिलिप कर जाए वास्टिक्ता में यह देखिए यह हादस्या यानि यह जो सड़क बनती है अगर हम इसकी बात करें तो इस सड़क से जितना रुपिया हमारा जाता है साइध ही कहीं जाता है लेकिन जो जिम्मेदार है वो इस पर ध्यान नहीं दे रहे है भाईया गाड़ी वाले देखिए किस तरीके से ट्रांसपोर्ट का बिजनेस कर रहे है इनका बिजनेस और बढ़ जाए आया दिन यह पिंचर इनका इनकी गाड़ी जो जा रही है यह आया दिन पिंचर होती है कहीं लड़ जाती है कारण और यह देखिए भोले नाथ हमारे पीछे से गुजरे बच गई नहीं तो हम भी लोड़क जाते ये भी परिसान करते हैं इन्हीं रोडों के सामने जब ये आ जाते हैं तो दुर गटनाय संभव हो जाती हैं और आप देख लीजे सामने से जो भाईया आ रहा है जब एक गाड़ी धर से गुज लिए पैसा देते हैं तो क्या सरकार का ये विशेज रूप से मुख जो है इस तरफ होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए कमेंट में बताईएगा और रोड की बात कर रहे थे रोड क्या है किस तरीके से है वो तो आँखों के सामने दिख रही है ये इस पस्थ है कि हां वास् हमको जुलसा देगी वैसे भी बोल-बोल के मेरा जो पूरा उर्जा है वो खतम हो रहा है फिलाल हमारे साथ में चेत्रे ग्राबिड है इन से हम बात करें क्या नाम है आपका कहा करें रहने वाले हैं रोड का ये जो आलम है जो देख रहे हैं यानि लोग ये देखें उड़ से ऐसा आलम है तो यह बड़े बड़े गड़्ध है इनको कभी ढखा नहीं गया नहीं गया नहीं दखा गया नहीं चलती है तब वो लोग बोड़ा इंटा डाल करके अपना गाड़ी बोड़ा निकाल लेते हैं बसको करेखे देख सकते हैं यह तरफ कहां से कहां तक जाती है यह मतलब इससे काफी प्रेशानिया है प्रिशणिया आथ तो आगदेक सकते हैं ग्रामिड भी त्रस्थ हैं करें तो क्या करें क्योंकि ठेकेदार और साइड इंजिनियर दोनों मिली भगत में मस्त हैं एक बार PWD के अधिकारियों से मेरा सवाल है और हमारे जितिन प्रसाद जी जो मंत्री जी है उनसे भी ये सवाल है और हमारे सडक एवं परिवाहन मंत्री नितिन गटकरी जी से भी हमारा सवाल है कि स्रीमान जी एक बार ग्राम की ओर देखिए एक बार गाउं की ओर देखिए क्योंकि ग्राम पंचाइतों को कई निधिया दी गई है उसमें एक निधि और जोर दी गई O.D.F. O.D.F. के दुरू गाउं तो सच्छ बना रहे हैं गाउं का विकास कर रहे हैं लेकिन जो इन गाउं के मूल भूत विकास रोजगार का छेतर हो सिक्षा का छेतर हो या अन्य कोई छेतर हो साधन रूपी जो सबसे एहम मुद्दा है वह या रोड है जिसको ले करके कई बार प्रकासित की गई कई बार ग्रामीडों से ग्रामीडों ने अपनी आवाज हमारे चैनल के माध्यम से सरकार तक पहुचाने की कोशिस की लेकिन सरकार का मुद्दा गढधा मुक्ती अगर ये गढधा मुक्ती ना होता तो अगर पांच साल में दो बार सड़क की रिपेर पूर रूप से काम करवा दिया जाता तो सायद आज ये आलम ना होता क्योंकि गढधा मुक्ती के नाम पर अर्बो घर्बो अंदर करने वाले उन जिम्मेदार अधिकारियों से करमचारियों से और जिम्मेदार मंत्रियों से मेरा सवाल है कि इसका पैसा कहा गया ग्रामीड चाहे वो एक माचिस लेता हो या कुलफी बेचने वाला ये देखिए इस कड़कडाती धूप में अपने AC में बैठे उन लोगों से मेरा सवाल है कि इस कड़कडाती धूप में एक आस्क्रीम बेचने वाला भी टैक्स भरता है या आस्क्रीम बेच रहा है ये भी टैक्स भरत इस रोड का निर्मार होना चाहिए तो इस वीडियो को इस खबर को इतना सेर करिए कि जो गरीब हैं जो मजदूर वर्क के लोग हैं जो ग्रामिड छेतर के लोग हैं उनके लिए साधनों की सुगमता निश्चित हो जाए और इस तरीके की जो रोडे हैं उनका निर्मार हो जा झाल